हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार। आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल Crime ki kahani के नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। कातिल कोई कत्ल कर दे और सुराग भी ना मिले, ऐसा चाहता तो हर कातिल है और अंजाम भी दे देता है, लेकिन सच ये भी है कि उसके गुनाह से पर्दा एक ना एक दिन उठ ही जाता है। एक शख्स जो पेशे से टीचर लेकिन शातिर इतना कि उसके सामने हॉलीवुड की बड़ी से बड़ी सस्पेंस थ्रिलर फिल्मों की स्क्रिप्ट भी फेल हो जाए। एक हथियार से दो दो कत्ल कर दिए। कत्ल के बाद ऐसी साजिश की सामने वाले को शक भी ना हो, और ऐसा हुआ भी आज Crime ki kahani में ऐसे खौफनाक नाइट्रोजन किलर की जिसने एक हथियार से दो दो मर्डर किए और हत्या को लोग सामान्य मौत समझते रहे। ये Crime ki kahani पंजाब से है। कातिल एक महीने पहले ही प्रेग्नेंट बीवी का कत्ल कर देता है, लेकिन फिर भी वो दुनिया की नजरों में बेगुनाह रहता है, क्योंकि उसकी बीवी की मौत को लोग साधारण मौत समझते थे। ऐसा इसलिए क्योंकि उसके शरीर पर ना तो कोई चोट के निशान थे और ना ही किसी तरह की जबरदस्ती के और ना ही फांसी लगाने का या फिर कोई और निशान। लोगों ने ये मान लिया था कि अचानक उसे दिल का दौरा पड़ा और मौत हो गई। उस रहस्य पर तो पर्दा आज भी पड़ा था, लेकिन दूसरे कत्ल में जब आरोपी टीचर पुलिस के हत्थे चढ़ा तब पता चला कि वो घटना भी हत्या की थी। आखिर कौन है वो कातिल? कैसे करता था वो कत्ल? आखिर कौन सी ऐसी वजह थी कि जिससे वो कत्ल भी कर दे तो दुनिया की नजरों में वो साधारण मौत साबित हो जाती थी। खौफनाक साजिश करने वाले इस किलर की कहानी 22 अक्टूबर 2021 को सामने आई। कातिल का नाम नवनिंदरप्रीत पाल सिंह, उम्र तकरीबन 40 साल। इल्जाम बीवी और मंगेतर की हत्या का। दोनों की हत्या का तरीका एक जैसा, लेकिन कोई सुराग नहीं। एक कत्ल 19-20 सितंबर 2021 की रात में पहली बीवी का और दूसरा कत्ल मंगेतर का 13 अक्टूबर की रात। दरअसल नवनिंदरप्रीत पाल सिंह ने पुलिस रिमांड के दौरान कबूल किया कि उसने अपनी मंगेतर का कत्ल किया था।
उसने बताया कि उसने अपनी मंगेतर छपिंदरपाल कौर से सगाई से पहले भी दो शादी की थी। अपने रिश्तों से परेशान होकर उसने पहली बीवी सुखदीप और फिर मंगेतर छपिंदरपाल कौर की हत्या की प्लानिंग की थी। उसने कई हॉलीवुड फिल्में देखी और नाइट्रोजन सिलेंडर का इस्तेमाल कर हत्या करने के तरीकों के बारे में इंटरनेट से जानकारी इकट्ठा किया। मामला है पंजाब के पटियाला का। आरोपी नवनिंदरप्रीत पाल सिंह ने अपनी मंगेतर की हत्या की साजिश रचने की बात कबूल किया। इसकी जानकारी तब हुई जब बठिंडा की छपिंदरपाल कौर की हत्या की जांच हो रही थी। दरअसल आरोपी ने 11 अक्टूबर को अपनी मंगेतर को शादी की शॉपिंग के लिए पटियाला बुलाया था। 11 अक्टूबर से 13 अक्टूबर तक पीड़िता ने अपने परिवार से फोन पर बात भी की थी। इसके बाद जब घर वालों ने छपिंदरपाल कौर को कॉल किया तो फोन उसके होने वाले पति नवनिंदरप्रीत पाल ने उठाया। उसने ये बताया कि 14 अक्टूबर को शॉपिंग के दौरान दोनों में झगड़ा हो गया था। इसके बाद मंगेतर घर से कहीं चली गई। जल्दबाजी और गुस्से में वो अपना मोबाइल फोन भी ले जाना भूल गई, इसलिए वो भी संपर्क नहीं कर पा रहा है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पीड़िता के पिता सुखचैन सिंह ने बताया कि 13 अक्टूबर को उनकी आखिरी बार अपनी बेटी से बात हुई। उसके बाद फोन पर बेटी के होने वाले पति से ही बात हुई, लेकिन उसके जवाब से वो संतुष्ट नहीं हैं, इसलिए वो 15 अक्टूबर को पटियाला आए। सुखचैन सिंह ने बताया कि नवनिंदरप्रीत और छपिंदरपाल कौर की सगाई 2020 में हो गई थी। तब से वो शादी टाल रहा था। आखिर में अब 20 अक्टूबर को शादी तय हुई थी, लेकिन ऐन मौके पर उस डेट पर भी शादी को उसने कोई ना कोई बहाना बनाकर टाल दिया। इस बात से छपिंदरपाल कौर बहुत परेशान थी। उसी को समझाने के लिए आरोपी ने उसे शॉपिंग के बहाने पटियाला बुलाया था। जब 15 अक्टूबर को भी बेटी नहीं मिली तो सुखचैन सिंह को नवनिंदरप्रीत पाल सिंह पर शक हुआ, तो उन्होंने उसके खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। शुरुआती जांच के दौरान आरोपी ने पुलिस को अपनी झूठी कहानी से गुमराह किया। उसने पुलिस को बताया कि पीड़िता उससे शॉपिंग करने के लिए साथ चलने के मामूली झगड़ा कर घर से कहीं चली गई थी और मोबाइल फोन भी उसके पास ही छोड़ गई थी। पुलिस को भी उसकी बातों में गड़बड़ी नजर आ रही थी, लिहाजा पुलिस ने उसके बैकग्राउंड के बारे में पता लगाया। इस दौरान सामने आया कि वो पहले से शादीशुदा है।
लेकिन इस बारे में उसने किसी को कोई जानकारी नहीं दी थी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे विनम्र निवेदन है कि कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime ki kahani चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमें आपके सहयोग की बहुत जरूरत है। इसके अलावा ये भी पता चला कि एक महीने के भीतर ही उसकी पत्नी की रहस्यमय हालात में मौत हो गई थी, लेकिन इस बात को भी उसने सबसे छुपाई रखी थी। यहाँ तक कि जिनसे शादी करने वाला था उसके परिवार से भी ये बात छुपाई थी। इससे पुलिस को उस पर शक और गहरा गया। इसके बाद पुलिस ने मंगेतर की हत्या कर शव को छुपाने का मामला दर्ज किया। पुलिस ने पीड़िता के पिता की शिकायत पर 22 अक्टूबर 2021 को गिरफ्तार कर लिया। कोर्ट ने पुलिस को नवनिंदरप्रीत पाल सिंह का छह दिन का रिमांड दिया, जिसमें आरोपी ने दिल दहलाने वाले खुलासा किया। आरोपी ने पुलिस रिमांड में जो खुलासा किया वो बेहद ही चौंकाने वाला था। उसने कहा कि मंगेतर छपिंदरपाल कौर की नाइट्रोजन गैस के जरिए पहले हत्या की और फिर उसके शव को अपने घर में ही फर्श खोदकर छुपा दिया है। इस वारदात को उसने 13 अक्टूबर की रात को ही अंजाम दे दिया था। आरोपी ने पुलिस को बताया कि वो हत्या को ऐसे अंजाम देना चाहता था जिससे किसी को शक ना हो। वो ये भी नहीं चाहता था कि उसे मारपीट करनी पड़े या फिर गला दबाना पड़े या फिर किसी चाकू या दूसरे हथियार का इस्तेमाल करना पड़े। ऐसे में आखिर कौन सी तरकीब है जिससे हत्या भी कर दें और कोई सबूत नहीं मिले। इसलिए उसने काफी पहले ही हॉलीवुड और साउथ की कई सस्पेंस थ्रिलर फिल्में देखी थीं। इन फिल्मों से उसे ये बात पता चली कि अगर किसी को ऑक्सीजन की जगह नाइट्रोजन गैस सुंघा दी जाए तो जाहिर है शरीर को ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगी, और जब ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो मौत स्वाभाविक है। फिर क्या था, इस शख्स ने भी वही तरीका अपनाया। लेकिन अब सवाल ये था कि आखिर वो अपनी मंगेतर को क्या कहकर ऑक्सीजन की जगह नाइट्रोजन गैस सुंघाता। लिहाजा इसके लिए भी उसने एक नई तरकीब निकाली। उसने अपनी मंगेतर से कहा कि शादी से पहले चेहरे पर चमक लाने के लिए ऑक्सीजन गैस लेनी पड़ेगी, ऐसा करने से चेहरे पर ग्लो आ जाएगी। और भी कई बहाने बनाकर गैस लेने के लिए उसने मंगेतर को तैयार करा लिया। इसके बाद चालाकी से ऑक्सीजन सिलेंडर में नाइट्रोजन गैस भरवाकर घर ले आया और मंगेतर को दे दी। मंगेतर ने ऑक्सीजन की जगह नाइट्रोजन गैस से भरे सिलेंडर का मास्क लगा लिया और कुछ देर बाद ही दम तोड़ दिया।
कातिल ने अपना जुर्म छुपाने के लिए कोई कमी नहीं छोड़ी, उसने मंगेतर के शव को छुपाने के लिए भी फिल्मी तरीके से ताना बाना बुना। आरोपी छपिंदरपाल कौर को मारने के बाद उसकी लाश को अपनी अर्बन एस्टेट फेज एक की कोठी के बेडरूम में ही दफनाया था। आरोपी ने देर रात गड्ढा खोदने के लिए बाकायदा ग्लव्स पहने और पत्थर टूटकर टुकड़ा आंख में ना जाए, इसके लिए चश्मा भी पहना। गड्ढा खोदते वक्त शोर न हो, इसलिए टीवी की आवाज तेज कर दिया। कई घंटे तक लगातार खुदाई करने के बाद लाश को ठिकाने लगाया। इसके बाद आरोपी ने गड्ढे को प्लास्टर से बराबर किया और मैट बिछाकर बेड लगा दिया, ताकि किसी को उसके बारे में कोई भनक ही ना लग सके। पुलिस की जांच में पता चला कि आरोपी ने 12 फरवरी 2018 को गांव बिशनपुरा तहसील सुनाम की रहने वाली सुखदीप कौर के साथ भी शादी की थी। शादी के कुछ साल बाद ही आरोपी सुखदीप को भी मारने में जुट गया था। आरोपी ने उसकी भी 19 सितंबर 2021 की देर रात नाइट्रोजन गैस सुंघाकर हत्या कर दी थी। उसने बताया कि जब हत्या की उस समय सुखदीप प्रेग्नेंट थी। ऐसे में उसने बहाना बनाया कि अगर वो ऑक्सीजन लेगी तो बच्चे का विकास बेहतर होगा। उसके बाद उसने नाइट्रोजन गैस सुंघाकर अपनी पत्नी को मार दिया था। वारदात के बाद उसने पत्नी के परिवार वालों को बताया था कि हार्ट अटैक आने से उसकी मौत हो गई। चूंकि सुखदीप के शरीर पर कोई चोट के निशान नहीं थे और न ही कोई खून निकला था, इसलिए घरवाले भी उसे हार्ट अटैक मानकर शांत हो गए थे। पुलिस ने बताया कि पीड़िता की लाश को आरोपी ने बेडरूम में चार फीट गहरे गड्ढे में गाड़ दिया था। पुलिस ने नायब तहसीलदार की मौजूदगी में लाश को निकाला और पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पुलिस ने बताया कि क्राइम सीन रिक्रिएट करने के लिए पुलिस की टीम आरोपी को 22 अक्टूबर की सुबह सात बजे उसके घर गई। उसके पिता retired lieutenant colonel Balwant Singh को उसके साथ घटनास्थल पर बिठाया गया। घटना के समय आरोपी के माता-पिता कहाँ गए हुए थे, इस बात का खुलासा अभी पुलिस ने नहीं किया है। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime ki kahani को Subscribe कर लीजिए। धन्यवाद।